है वाइज मेरा नाम है ओपी गेमर और आज मैं पॉपी प्लेटाइम के आपको कुछ सीक्रेट्स बताने जा रहा हूँ जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो बिन अधिसे दिर के चली शुरू करते हैं क्या आपने कभी गौर करा है जब हमें पॉपी होता है वहाँ पर आपने डोल देखा हुगा जिसके दो चाहिए समझ करें हो suitable ठीक है जहाँ पर दो हैं जापर आ और वहाँ अर्छा पर बान ब्सक्राइब सकतें और उस गेट को हो लिए सकते तो सक मतलब क्या पता चलता है अपको और आपने कभी कपार कुछ स्ट्आरी म तो जैसे कि आपको पॉली ब्लेटाइम चैप्टर 2 में तो लगता नहीं है कि वहां पे वो होंगे। जैसे कि आपको पॉली ब्लेटाइम चैप्टर 2 में भी दिखाया गया है कि 1006 एक रोबोट की 1006 में जब कुछ लोग expected mode on करके उसे देखने जाते हैं तो उसमें इंसानी हड्डिया पाई गई है क्या वो उन्हीं employees की है क्या उसने employees को मार दिया है या फर पॉपी ने employees को मारा है और मॉमी लोग ले कौन है वो कैसे बनी हगी वगी कब से जिन्दा है हगी वगी को कब बनाया गया था और ये डूर कैसे खूलेगा क्या ये पॉपी प्लेडाइम चैप्टर 3 में खूलेगा और आपने देखे होंगे QC के पाफ और भी काफी जादा डूर सूंगे क्या वो खूलते है क्या वो पॉपी प्लेडाइम चैप्टर 3 में खूलेंगे या फर नहीं आज हम उसका थुलासा करके रहेंगे कैसे ना कैसे करके तो पहले नंबर पर आ जाते है पहला तो ये जैसे हम जब भी उस वाले गेट उस वाले गेट को खूलने चाते है वो वाला शटर बंदू रखा होते है वाई भई क्यों बंद रहते है वो क्या पता उसमें कोई इंपोटेंट या फिर कोई साभी एक इंसान हो या फिर उसमें क्या पता एक्सपेरिमेंट 1006 हो या फिर उसके अंदर कोई और ही ऐसी चीज हो जो कि जब वो वारा गेम मतलब वो वारा शटर खुले तो सारे employees वगिरा हैरान हो जाए या फिर और आपको ये वाली चीज भी पता है कि हमारा character कौन है कौन है ये character जिसके साथ हम खेलते हैं आपने एक story में देखी होगी कि एक लड़की हमारी character नहीं guys जो इस company में पहले काम करते थे वाकि सारे employees तो गाई हो गए थे बट ये वाले जो employee है इसने resign दे दिया था ये company को और काम करना नहीं चाहता था तब ही इसके घर में बहुत सारा police आ जाते हैं और पूश्टाच करते हैं कि employees वगिरा और जो यहाँ पर scientist था वो कहां गए वो flower कहां से आया अभी तक किसी को पता नहीं है ना गाई तो जो employee है जिसके साथ हम खेलते हैं वो खुद एक employee है इस company का वो इसमें काम करता था पहले पूरी company खराब हो गई है तो वो थोड़ा सा explore करने लग गया इस company को है ना गाई और आपने कौर भी चीज देखी होगी जब हगी बगी होता है पीसी आले वर्जन में नोड करे होगी हगी बगी के पीछे भी एक गेट होता है आपको पता है नहीं पता होगा क्योंकि ये पीसी वाले वर्जन में ही होता है है ना गाई अभी आपके स्क्रीन पर चल रहा है आप देखें ज़रा यहीं डोर गाइस यहीं वाले डोर यहीं क्या इसने कभी किस्ने ने देखा है इसमें वाले ब्लु हैंड क्यों नहीं आप ता इसमें इंसान है या फुरूस में? सच में गाईज, अब तक किसी को भी नहीं पता है और जो पॉपी है, उसे क्यों बनाया गया? और ये देख सकते हो गाईज, ये वाला डूर आपने कभी देखा है? इसमें स्टेर्स क्यों बने यार? क्यों भाई? उपर कोई ना कोई? हाँ गैज, उस मेरा साइन्टेस्ट पक्का होगा उस वाला डूर में साइन्टेस्ट का होना पक्का है इतना मैं क्या सकता हूँ? आने वाले चैप्टर्स में साइन्टेस्ट शायद हमारा दिखाया जाए तुकि जो पॉपी बलडाइन चैप्टर्स में का ट्रेलर है वो तो रिलीज होई चुका है अब बस गेम आ जाए आप सबको पता चल जाएगा कि वो दोर खुलेगा या फिर नहीं और आपने गईज, एक और चीज उन्टेस्ट करी है नहीं करी होगी ना यह भी चीज नोटिस नहीं करी होगी हंडरड परसंट चौर जो मैशीन थे जब पॉपी वो जो हगी बगी है वो 1984 में रिलीज हुआ था तब काफी जाद़ इतनी जाद़ मैशीन नहीं थी इतनी जाद़ हमारी जो जो भी दुनिया यह वाली उसके अंदर इतनी जाद़ इंप्रूवमेंट नहीं थी क्यों वो इतनी सारे इतनी आटोमेटिक मैशीन बना पाए और आपने इस वाली मैशीन को देखा होगा जो आपकी स्क्रीन पर साइड वाली मैशीन है वो हमें गूरती है यह सारे टॉइज में खूद निकलता है क्योंकि असली में यह खूद इंसानों से बनता है यह गाईज अब जितनी भी अभी मैशीन देख रहे हो यह सारी इंसान से बनाई गई है क्योंकि तब इतनी इंप्रूवमेंट नहीं थी जहां तक देखा जाए तो देख सकते होगा इस देवाली मैशीन हमें गूर रही है क्यों मैशीन गूरेंगी थोड़ी ना मैशीन के पार और भी तो काम होते हैं और देख सकते हो यह लेजर वाला यह कहां से लेजर इतनी इंप्रूवमेंट थोड़ी ना होगी किसी भी एक पुराने 1984 में इतनी इंप्रूवमेंट कैसी होगी तो जब हगी बगी निकलता है तो पहले यह बताओ कैसे आगे तो ब्लैक होता है और आपने चैप्टर वन में और भी बात नोटिस करे होगी जो आखर में हम जो हगी बगी के उपर डबा गिराते हैं ना उस पर ग्रीन हेंट की हुए और यह जो वेंट से उनके उपर इतना जादा छुप छुप के लिखा किसने ऐसा कैसे हो सकता है कौन लिखेगा पेंड के अंदर ऐसी ऐसी चीज़े बताओ ना आज मैं इस वीडियो में आप सोच भी नहीं पाओ गये है अब देख सकता है इतनी इंप्रूब्मेंट नहीं हो सकते हैं जहां तक देखा जाए तो है ना यह डेंजर गों पी आपने देखा होगा अभी मैं आपको दिखाता है वह ग्रीन हेंड क्या कर रहा है जब आप पावर वाले एरिया में जाते हैं वहाँ पर येलो और ग्रीन हेंड क्या करते हैं कि वह येलो हेंड और वह एक्सपरिमेंट 1006 के लिए आईगा वह चैप्टर 3 में हमें दिखाए जाएगा वह येलो हेंड अभी किसी को नहीं पता है अब जैसे देख सकतो डब्बे में ग्रीन हेंड बनाएं जब हम डब्बे को फिरा देते हैं वह सारे है केज के अंदर किसमें बंद गरा नहीं पता शाएग जैसी को नहीं पते अभी तक ही और आपने एक और बात नोश्मिस करें कु भी पापी प्लेटाइमं चैप्टर 5 में यहां पे अलमारी लगी हुई है जो डूर से हम पापी प्ले आइब hierarchy प्ले कैश्याए में प happens तो गाइस वैसे आपको इस वीडियो कैसी लगी मुझे कामेंट्स में बताओ और इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रू ज़र ठोक देना बहुत दरा मुश्किल लगी है मुझे इन सीकेस को ढूनने में और आप बताना की हमारे इंप्लोई कहां पर है तो मिल सें किसी न्य न्यू वीडियो के साथ न्यू टॉपिक के साथ तब तक लिए गाइस बाइबाय